Hello friends, Radhe Radhe, happy Diwali. और बताइए कैसे हो आप सब? I hope आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ अब। तो अभी देखिए मैं ना बाती बना रही थी, वो हम रेड कलर की बाती बनाते हैं, पर पूरी रेड हो नहीं पा रही थी मेरे से, तो मैंने रंग घोर के रेड कलर का उससे ही बाती मैं बना रही थी। फिर इसे छत पे रख दूंगी सूखने के लिए। और बाती बनने के बाद मैं आ गई थी रंगोली बनाने, क्योंकि टाइम कम था, काम बहुत ज़्यादा था। बट इस बार ना मेरा काम बहुत टाइम से हो रहा था। और फ्रेंड्स आज मैंने दूसरी रंगोली सेलेक्ट की थी बनाने के लिए, पर वो रंगोली ना कहीं मुझसे मिस हो गई, वो मिली नहीं, मैंने बहुत ढूंढा, तो इसलिए मैं ये रंगोली जल्दबाजी में मैंने इसे चूज़ किया और बनाया। तो बताइएगा कमेंट करके कि ये मेरी रंगोली कैसी बनी है। और ये मैं ना लक्ष्मी माता के पाँव बना रही हूँ रेड कलर से, और ये माचिस की तीली से बना रही थी मैं। तो बहुत खूबसूरत जब ये बन गया था रंगोली ना, तो बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। देखिए फाइनल लुक आप लोग। मैंने रंगोली बना लिया है। और दिवाली के दिन हमारे यहाँ सुबह से ही घर में जो है ना वो भजन चलता है, पूरा दिन चलता है। तो अभी देखिए छवि जो है ना वो गेट पे रंगोली बना रही थी, रुपेश सीढ़ियों पे बना रहा था। सारे बच्चे बहुत एक्साइटेड थे, तो मैंने भी नहीं रोका कि जब उनका मन है तो मैंने बनाने दिया। और ये देखिए छवि ने रंगोली बनाया है, बहुत सुंदर बनाई थी, इतनी छोटी है ना पर बहुत सुंदर रंगोली बनाई थी। और रुपेश जो है वो सीढ़ियों का बॉर्डर बना रहा था, मैं घर के अंदर का बॉर्डर बना रही थी। जब बॉर्डर बन गया था ना, फिर मैं रेडी होने चली गई थी, क्योंकि सारा काम जो है मेरा हो चुका था। खीर भी मैंने, तल मखाने की खीर भी मैंने बना ली थी। और छवि रुपेश को भी मैंने तैयार कर दिया था। रुपेश तो खुद से तैयार हो गया था, छवि को मैंने तैयार कर दिया था। उसने आज पटियाला सूट पहना था। और अभी मैं आ गई हूँ पूजा की तैयारी करने। और हस्बैंड जो है दिया लेके डी बाबा, हमारे यहाँ जो डी बाबा होते हैं गांव के, वहाँ पे गए हैं डी बाबा को वो दिया जलाने और पीपल के पेड़ के पास। तब तक मैंने सोचा कि मैं पूजा की सारी तैयारी कर लेती हूँ कि जब हस्बैंड आएंगे तो बस उन्हें पूजा करना रहेगा।
7 days, 7 nights since my hair got cut and dyed.
तो फ्रेंड्स अभी देखिए मैंने मंदिर के पास भी रंगोली बना दी है, और सिंपल ही रंगोली बनाई थी क्योंकि स्पेस कम था यहाँ पे। अगर मैं बड़ी रंगोली बनाती तो पूजा नहीं कर पाती। और यहाँ पहले हमारे यहाँ दीप जल जाता है, फिर उसके बाद हम पूजा करते हैं। तो वही मैं दिया जला रही थी, हस्बैंड बच्चे मिलके रख रहे थे।
और मैं नहीं रखी थी इसलिए मैंने कोई रिकॉर्डिंग भी नहीं की, क्योंकि यहाँ की रिकॉर्डिंग हो रही थी तो दिया रखते हुए कोई रिकॉर्डिंग नहीं हुआ, इसलिए मैंने लगा नहीं पाया। और सारे घर में दिया रखने के बाद यहाँ हम बैठ गए हैं पूजा करने के लिए। तो ये देखिए पटाखे एक बास्केट में, फूल फल एक बास्केट में, एक थाली में मैंने पूरा पूजा का सामग्री लगाया है। और ये क्या बोलते हैं, तल मखाने की खीर मैंने बनाई थी, वो माँ लक्ष्मी को बहुत प्रिय है। अब मेरा मंदिर देखिए कितना अच्छा लग रहा है। आज मैंने अशोक का पत्ता उस पर लगाया है और गेंदे के फूल से डेकोरेशन किया है। तो अभी मैं और हस्बैंड मिलके हम पूजा कर लेते हैं। तो हमारे यहाँ का नियम है कि जब भी हम पूजा करते हैं तो एक जो पटाखा होता है, चाहे कोई भी हो, तो हम छुरछुरी ही यहाँ मंदिर के सामने जला देते हैं। फिर ये बच्चे जो हैं बाहर ले जाकर जलाते हैं। तभी देखिए हमारा मंदिर का पूजा हो गया है और छवि यहाँ गेट पे आ गई है क्या पटाखे फोड़ने के लिए। रुपेश पहले निकल गया था। बच्चे पूजा होते तुरंत बच्चे घर से बाहर नहीं गए थे, वो थोड़ी देर पढ़े थे, फिर मीठा पानी पी के फिर वो बाहर गए हैं। और अभी मैं ना, हमारे यहाँ पकौड़ी बनती है शाम को, गोभी की और टिकिया आलू की, तो मैं उसका तैयारी कर रही थी, इसलिए मैं यहाँ पे नहीं हूँ। थोड़ी देर बाद मैं भी आ जाऊँगी, क्योंकि अभी मैंने सारी तैयारी कर ली है। आलू का बैटर मैंने बना दिया है, गोभी बॉयल करके रख दिया है, बेसन को मैंने फेंट के रख लिया है। उसके बाद अभी जब सब लोग पटाखे फोड़ लेंगे तो मैं बनाऊँगी। अब वीडियो बहुत लंबा बन जाता, इसकी वजह से मैंने उस क्लिप को नहीं लिया पकौड़े छानते वक्त और बनाते वक्त। तो अभी देखिए हस्बैंड जो है वो चक्री जला रहे हैं और यहाँ पर हस्बैंड जो है पेल्सन वाली जो फुलझड़ी आती है ना वो जला रहे थे। ये काफ़ी अच्छा मतलब मुझे मिल गया था और काफ़ी टाइम तक मतलब ये जल रहा था, पर ये धुआं बहुत ज़्यादा कर रहा था पटाखों से। अभी आप देखिएगा आगे ब्लॉग में ना, पटाखों की वजह से जो क्लिप है ना वो क्लियर नहीं आया है, चारों तरफ धुआं ही धुआं हो गया था। और अभी मैं भी फुलझड़ी जो है वो जला लेती हूँ। मैंने सिर्फ एक ही फुलझड़ी जलाया था, ज़्यादा नहीं, क्योंकि मुझे पटाखों से बहुत डर लगता है, मैं पटाखे नहीं फोड़ पाती हूँ। बच्चे फोड़ रहे थे पर मैंने नहीं फोड़ा। और ये बीच में मैं लगा रही थी ना कि देखती हूँ कैसा लगता है, बीच में लगाने से बहुत खूबसूरत लग रहा था। और अभी रुपेश जो है वो बाहर ही अपने फ्रेंड्स के साथ वो दिवाली मना रहा है। ये देखिए पटाखे फोड़ रहा है। तो सारे कॉलोनी के बच्चे जो है ना हमारे ही यहाँ पे सड़क के पास जो है ना इकट्ठा हो गए थे सारे। अभी आप देखिएगा अपने अपने घर से निकल के सारे यहीं आ गए हैं, बाकी घर में हैं आधे बच्चे अभी हैं। और यहाँ मैं हस्बैंड के साथ हूँ, ये देखिए। और छवि जा रही है अपनी फ्रेंड्स के पास, जो सामने घर है भाभी का, उनके घर। तो ये बच्चों का काम ही है। और बच्चे इतने खुश थे ना कि मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत ज़्यादा बच्चे खुश थे। Hello friends, happy Diwali. और अभी हमने पूजा कर लिया है और हम अभी पटाखे फोड़ रहे हैं। छवि देखिए कितनी प्यारी लग रही है, सुंदर छवि लग रही है यार, बिल्कुल पंजाबन लग रही थी। तो जा।
अरे बहुत ज़्यादा धुआं निकल रहा है। तो आप सबने कैसी अपनी दीवाली मनाई मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हमारी तो आप देख ही रहे हैं, वहाँ पे पटाखे फोड़ रहा है और हस्बैंड यहाँ पे हैं पटाखे फोड़ रहे हैं, छवि यहाँ पे है, मैं यहाँ पे हूँ। और हमने अभी दीवाली मना ली, सॉरी दीवाली नहीं मना, अभी तो थोड़ी देर ठीक है।
पापा आलू फोड़ना तो फोड़ लीजिए,
आलू फोड़िए, आलू पूरा पड़ा हुआ है। तो अभी मैं दिखाती हूँ, जा रहे हैं आलू बम फोड़ने के लिए। और आज मैंने ये वाला लहंगा पहना है, ये क्षमा की शादी में मैंने लिया था। तो अभी जा रहे हैं आलू बम फोड़ने, मैं दिखाती हूँ आपको। दिखाइए चटाई, दिखाइए, ये देखिए चटाई जा रहे हैं हस्बैंड फोड़ने। बाहर जलाइए, यहाँ नहीं, ठीक है। हम बैक कैमरे से दिखाते हैं आपको। रेडी। रुपेश देखिए कितना एंजॉय कर रहा है। तो छवि पटाखा फोड़ रही है, देखिए छुरछुरी वो जलाती है, पटाखा नहीं। और रुपेश अभी आलू बम फोड़ने जा रहा था तो मैंने मना कर दिया कि नहीं अभी हस्बैंड जलाएंगे। छवि ने देखिए रंगोली बनाई है, ये रंगोली और ये रंगोली छवि ने बनाया है। फर्स्ट टाइम बनाई थी, बहुत अच्छा बनाई थी ये। और फ्रेंड्स अभी हम स्काई लाइट जो है वो जला रहे हैं। फर्स्ट टाइम ही हम लोग ये भी किए थे और काफ़ी डर लग रहा था कि पता नहीं ऊपर जाएगा या नहीं जाएगा, पर बहुत ईजिली ये ऊपर चला गया। अभी आप देखिएगा। तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो कैसा लगा दीवाली ब्लॉग, अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक करके जाइएगा और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर मेरे चैनल पे नए हो तो, और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा जिससे कि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो अभी देखिए छवि का डांस, लास्ट में बच्चे गरबा कर रहे थे, छवि गरबा कर रही थी। मैंने गाने का आवाज़ जो है ना वो कट कर दिया है क्योंकि कॉपीराइट आ जाता है। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से हमने अपनी दीवाली मनाई और आप लोग के साथ शेयर किया। प्लीज़ हमें सपोर्ट करिए और मिलते हैं नेक्स्ट भाई दूज के ब्लॉग में। Bye bye friends.